परिचाए, आज डिनर बहुत स्वादिश्ट है और मैं इसका बहुत अच्छी तरह से आनंद ले रहा हूँ। ठीक है, तुमुझे बताओ, चीनी और नमक के कड़ों की सनचनाएं अलग-अलग क्यों होती हैं। हम, इसका कारण अलग-अलग घटक कड़ हो सकते हैं। बेटे, तुम्हारा उत्तर सही है, लेकिन उचित नहीं है। मैं तुम्हें बताऊंगा। प्रतेक सनचना इन कड़ों के बीच रासायनिक आबंध की प्रकृती पर निर्भर करती है। चीनी के अणों में सहसैयोजक आबंध होते हैं, जबकि नमक के अणों में आइनिक आबंध होता है। ठीक है पिताजी, मैं कारण जान गया हूँ और मैं इसके बारे में थोड़ा और जानना चाहता हूँ। चात्रू, आज हम रासायनिक आबंध और आणविंक सनचना की बारे में और अधियन करेंगे। उत्तेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। रासायनिक आबंध का वड़न करना। अश्टकनियम और लुईस प्रतीकों को समझना। आइनिक आबंध का वड़न करना। आइनिक आबंध को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में जानना, आइनिक योगिकों के गुणों की व्याख्या करना, आबंध प्राचलों का वढ़न करना, अनुराद सन्रचना का वढ़न करना और आबंध ध्रुनवनता के बारे में जानना. परिभाशा प्रकृती में अधिकतर पदार्थ अणूओं के रूप में माजूद होते हैं, जो समान या विभिन प्रगार के परमाणों का समू हैं. विभिन रासाइनिक स्पिशीज में अनेक घटकों को सनलगने रखने वाले आकर्शन बल को रासाइनिक आबंध कहते हैं. रासायनी काबंधों को विभिन प्रकार में वर्गी क्रित किया जा सकता है, जैसे आयनी काबंध, सह संयोजक आबंध, उप सह संयोजक आबंध, धात्वी काबंध, हाइडरूजन आबंध और वांडरवॉल बल. रासायनी काबंध की कौसेल लुईस अवधारणा परवानों सनचना के क्षेत्र में हुए विकास ने संयोजक आबंध के विभिन सिध्धान्तों के लिए आधार प्रदान किये. इस क्षेत्र में प्रारंबिक योगदान W. कौसेल और G. N. लुईस ने सन 1916 में दिया. सर्वप्रतम संयोजक्ता की कुछ तर्ग संगत व्याख्या प्रदान करने वालों में वे पहले थे, जो उतक्रिस्ट गैसों की अक्रियता पर आधारित थी. अश्टक नियम नियम के अनुसार विभिन तत्वों के परमाणू रासायनिक संयोजन में इस तरह से प्रवेश करते हैं कि परमाणू अपने सबसे बाहरी कोश में आठ इलेक्ट्रोनों का वन्यास प्राप्त कर ले. वे ऐसा इलेक्ट्रोनों के इस्थानांतरन द्वारा अथवा इलेक्ट्रोनों के आपसी सह भाजन द्वारा करते हैं. लुईस प्रतीक इन संकेतों के अनुसार तत्व का प्रतीक नाभिक तथा भीतरी कोश में इलेक्ट्रोनों को दर्शाता है. बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन प्रतीक को घेरे बिंदूओं द्वारा निरुपित किये जाते हैं बिंदूओं की संख्या संयोजक्ता इलेक्ट्रॉनों की संख्या को दर्शाती है तत्वों की सामाने संयोजक्ता संयोजक्ता इलेक्ट्रॉनों से परिकलत की जा सकती है उधारण के लिए लीथियम, बेरिलियम, बोरॉन और कार्बन की समाने सेयोजकता क्रमशा एक, दो, तीन और चार है। लुईस प्रतीक पर आधारित उधारण आए लुईस प्रतीकों पर आधारित एक उधारण लें। उध्क्रिस्ट गैस विन्यास के साथ आएनों के निर्मान हेतु, मैगनीशियम से फ्लोरीन परमाणों तक, इलेक्ट्रोनों के इस्थनांतरन को दर्शाने के लिए लुईस इलेक्ट्रोन बिंदू प्रतीकों का उप्योग करें। आएए हल देखें। परमाणों के लिए लुईस प्रतीक हैं। M.G. परमाणों उध्क्रिस्ट गैस विन्यास प्राप्त करने के लिए दो इलेक्ट्रोनों का त्याग करता है। लेकिन एफ परमाणों अपने सेयोजक्ता कोश को भरने के लिए केवल एक इलेक्ट्रोन क्रेहन कर सकता है। इसलिए दो एफ परमाणों को इलेक्ट्रोन इस्थानांतरन में भाग लेना चाहिए। हमें इस इलेक्ट्रॉन इस्थानांत्रण को इस तरह से दर्शा सकते हैं। आयनिक आबंद आयनिक आबंद का निर्मान एक पर्मानू से दूसरे पर्मानू तक एक या अधिक इलेक्ट्रॉनों के इस्थानांत्रण द्वारा होता है। समानिता इस प्रकार का आबंध एक धात्विक और एक अधात्विक परमाणूं के बीच अस्तित्व में आता है। विप्रीत आविशित आयन आकर्शन के इस्थिर वैद्युत बल द्वारा परस पर बंधे रहते हैं। आयनिक आबंध को वरीत आविशित आयनों को बांधने वाले आकर्शन के इस्थिर वैद्युत बल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। आयनिक आबंध निर्मान के दोरा आयनिक आबंध का विर्चन निम्नलिखित तीन चरणों में होगा प्रथम चरण गैसिये धनाईनों का विर्चन इस चरण के लिए आविश्यक उर्जा आयनन उर्जा कहलाती है दूसरा चरण गैसिये रणाइनों का विर्चन इस चरण से मुक्त होने वाली उर्जा इलेक्ट्रोन बंधुता कहलाती है तीसरा चरण विप्रीत आवेशित आइनों की पैकिंग नियेचन आइनिक ठूस बनाती है इस चरण में मुक्द होने वाली उर्जा जालक उर्जा कहलाती है अब इस थेर आयनिका बंद के लिए कुल मुक्द उर्जा आवश्यक उर्जा से अधिक होनी चाहिए इस थेर आयनिका बंद के लिए दशाएं है पर्मानु बनाने वाले धनायन की आयनन उर्जा कम होनी चाहिए पर्मानु बनाने वाले रनायन की इलेक्ट्रोन बंधुता उच्च होनी चाहिए जाला कूर्जा उच्च होनी चाहिए आयनिक आबंद और सहसेयोची आबंद के बीच अंतर आइनिक आबंध एक परमाणू से दूसरे परमाणू तक इलेक्ट्रोन के इस्थानांतरण द्वारा बनता है, जबकि सह सयोजी आबंध परमाणूं के बीच परस पर सह भाजन द्वारा बनता है. आइनिक आबंद प्राया धात्विक और अधात्विक पर्माणों के बीच मौझूद होता है। आइनिक आबंद विपरीद आवेशों के आवेशित कड़ों को बांधे रखता है। आइनिक आबंद को प्रभावित करने वाले कारक। कारक जो आइनिक आबंद के विडजन का साथ देते हैं और इसकी समर्थ का भी निर्धारन करते हैं निमने हैं। आइनिक आबंद के विडजन में धात्विक परमाणू इलेक्ट्रोन त्याक कर धनाइन बनाता है। इस प्रक्रिया के लिए आवश्यक उर्जा आइनन उर्जा के बराबर होती है। आइनन उर्जा का मान जितना कम होता है परमाणू की धनाइन बनाने की प्रावरित्थी उतनी ही अधिक होती है। इलेक्ट्रोन बन्धुता ये उर्जा तम्मुक्थ होती है जब कैसी परमाणू एक रणात्म कायन बनाने के लिए इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं। इस प्रकार इलेक्ट्रोन बन्धुता का मान परमाणू को रणाइन बनाने की प्रावरित्थी प्रधान करता है। इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान जितना अधिक होता है परमाणों की रिलाइन बनाने की प्रावरित्ती उतनी ही अधिक होती है. जाला कूर्जा एक बार जब गैसीय आएन बनते हैं तो विप्रीत आवेशों के आएन एक दूसरे के निकटा जाते हैं और एक निश्चित जया मितिय पैटन में त्री विमिये पैखोकर आएनिक क्रिस्टल बनाते हैं. यह प्रक्रिया उर्जा की मुक्ती के साथ पूरी होती है, जिसे जाला कूर्जा कहते हैं. इस प्रकार जब आएनिक ठोस का एक मोल गैसी आएनों के निविट संकुलन द्वारा बनता है, तो उस समय मुक्त होने वाली उर्जा की मात्रा को जाला कूर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है. जाला कूर्जा का परिमाण निमनिलिखित कारकों पर निर्भर करता है. आइनों का आकार जितना छोटा होता है अंत्रा नाभिक दूरी भी उतनी ही कम होती है और अंत्रा आइनी का कर्षण उतना ही अधिक होगा इसलिए जाला कूर्जा का परिमाण भी अधिक होगा आइनों पर आवेष का परिमाण जितना अधिक होगा आकर्षण बल उतना ही अधिक होगा और जाला कूर्जा का मान भी अधिक होगा आइनिक योगिकों के गुण आइनिक योगिकों के समानिगुन निम्न है। ये ठोस अवस्था में विद्युत के कुछालग होते हैं, लेकिन गलित या घुलित अवस्था में विद्युत के सुचालग होते हैं। आइनिक योगिकों के बीच की रासाइनिक अभी क्रियाएं अपने जलिये फिलियनों में सुसज्जित आइनों के बीच संयोजन में शामिल होती हैं ऐसी अभी क्रियाएं आइनिक अभी क्रियाएं कहलाती हैं प्राया आइनिक यौकिक क्रिस्टलिय ठोसों के रूप में होते हैं। इनका गलनांक और कौथनांक अधिक होता है। इसका कारण विपरीत आवेशित आइनों के बीच बहुत शक्तिशाली स्थिर वैद्युत बल है। ये जल और अन्निध्रुविय विलाइकों जिनका परावेद्युतांक अधिक होता है। इनमें घुलनशील होते हैं। ये अध्रुविय विलाइकों में अघुलनशील होते हैं। आबंद लंबाई और आबंद कौन आबंद लंबाई इसे किसी अनू में दो आबंदित परमाणों के नाबिक के बीच की सामय अवस्थादूरी के रूप में परिभाशित किया जाता है। सह संयोजी त्रिज्या को लगभग उस पर्माणों के कोर की त्रिज्या के रूप में मापजाता है जो आबंदित अवस्था में सनलगन पर्माणों के कोर के संपर्क में होता है वांडर वॉल त्रिज्या अनबंधित आवस्था में संयूजी कोश सहित परमाणू का समग्र आकार निरुपित करती है आबंध कौन इस किसी अनु आयन के केंद्रिय परमाणू के आसपास उपस्तित आबंधन इलेक्ट्रॉन युक्म को धारण करने वाले और भी टलों के बीच कौन के रूप में परिभाशित किया जाता है आबंध कौन को डिगरी के रूप में व्यक्त किया जाता है आबंध एन्थेलबी और आबंध कोटी आबंध एन्थेलबी इसे गैसी अवस्था में दो परमाणूं के बीच एक मोल के विशिष्ट प्रकार के आबंधों को तोड़ने के लिए आविशक उर्जा की मात्रा के रूप में परिभाशित किया जाता है आबंध एन्थेलबी का मात्रक किलोर जूल प्रति मोल है आबंध कोटी किसी अणों में दो परमाणूं के बीच आबंधों की संख्या आबंध कोटी कहलाती है आबंध कोटी के बढ़ने के साथ साथ आबंध एन्थेलबी बढ़ती है और आबंध लंबाई घटती है अनुनात की अवधारणा के अनुसार, जब कभी एक अल्लुई सनचना का एक अनु का ठीक ठीक वणन नहीं कर सकती, तो समान उर्जा, नाभिक की स्थितियों, आबंधी और अनाबंधी इलेक्ट्रोनों के युग्मवाली कई सनचनाई संकर की वेध सनचनाओं के रूप में जो अनु का सही तरह से वणन करती हैं। जब किसी अनु को एक से अधिक लूई सूत्रों द्वारा, जिसमें से कोई भी यौकिक के अवलोकन किये गए, सभी गुणों की व्याख्या करने में सक्षम है, निरूपित किया जा सकता है, तो अनु की वास्तविक सनचना वेधेन लूई सूत्रों का मत्यवर्ती होती है, और ये अनुनाद संकर कहलाती है। आबंधों की दुरुवता आइनी काबंध में धनायन इलेक्टरोनीक खनत्व को अपनी तरफ प्रतिकरशित करके रणायन के इलेक्टरोन अबर को दुरुवित करते हैं। इसके कारण आइनी काबंध में सह सञ्योजक लक्षण विक्सिध होते हैं। धनायन का आकार जितना चोटा होता है इसकी ध्रोवनक्षमता उतनी ही अधिक होती है। धात्विक आबंद और सहसेयोजक आबंद के बीच अंतर चलाएमान इलेक्ट्राणों के बीच आकर्शनपल और धनात्मक अश्टियां एक साथ मिलकर धात्वी काबंद बनाती हैं, जबकि एक यही या अलग-अलग तत्वों के सैयोजी परमाणों के बीच इलेक्ट्राणों का परस पर साजेदारी सहसैयोजकाबंद कहलाती है धात्विक आबंद आदिशात्मक होता है जबकि सहसेयोजक आबंद दिशात्मक होता है धात्विक आबंद कमजोर आबंद है क्योंकि चलाय मान इलेक्ट्रोन एक साथ अनेक अश्टियों द्वारा आकर्शित किये जाते हैं जबकि सहसेयोजक आबंध मस्बूत आबंध होता है, क्योंकि आबंधिद इलेक्ट्रॉन युक्म दो नाबिकों त्वारा मस्बूती से आकर्शित किये जाते हैं। क्या आप जानते हैं? धात्विक आबंध में परबानों की बड़ी संख्या अपने इलेक्ट्रॉनों का त्याग कर देती है। अनुनाद उर्जा कहलाता है। शुद्ध आइनिक आबंधन माजूद है, ये ग्यात नहीं है। सभी आइनिक योगिकों में सहसन्योजक आबंधन की कोटी होती है। सारांश आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्येप में दोहराएं। विभिन रासाइनिक स्पिशीज में अनेक घटकों को सनलगन रखने वाले आकर्शन बल को रासाइनिक आबंध कहते हैं। आश्टक नियम के अनुसार विभिन तत्वों के पर्माणूं रासाइनिक संयोजन में इस तरह से प्रवेश करते हैं कि पर्माणूं अपने सबसे बाहरी कोश में आठ इलेक्ट्रोनों का वन्यास प्राप्त कर ले। लुईस प्रतीक संकेतों में तत्व का प्रतीक, नाभिक तथा भीत्री कोश में इलेक्ट्रोनों को दर्शाता है। जब गैसिय पर्माणूं एक रिनात्मक आएन बनाने के लिए इलेक्ट्रोन ग्रहंड करते हैं। जब आएनिक ठोस का एक मोल गैसिय आएनों के निविड संकुलन द्वारा बनता है, तो उस समय मुक्त होने वाली उर्जा की मात्रा को जालक उर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है। आबंध कोन को किसी अणू आयन के केंद्रिय परमाणों के आसपास उपस्तित आबंधन इलेक्ट्रोन युक्म को धारन करने वाले और्बी टलों के बीच कोन के रूप में परिभाशित किया जाता है। आबंध कोन को डिगरी के रूप में व्यक्त किया जाता है। आबंध कोन को को किया जाता है। झाल झाल